नमस्कार दोस्तों, तो जो दोस्त मुझसे पहली बार जुड़ रहे हैं उनके लिए मेरा नाम Kinjal Choudhary है। आप मुझसे मेरे टेलीग्राम चैनल पर जुड़ सकते हैं, जहां पर लेक्चर के उपरांत आपको पीडीएफ अपडेट्स मिल जाएंगे। और साथ ही साथ ये मेरी अनअकैडमी प्रोफाइल है, जहां पर मेरे द्वारा बनाई गई जितनी भी फ्री स्पेशल क्लासेस होती हैं उनकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेंगी अगर आप मुझे वहां पर फॉलो करें तो। तो दोस्तों अनअकैडमी में हमारे साथ इंडिया के बेस्ट एजुकेटर्स जुड़े हुए हैं एंड इस वक्त हम एक नया प्रोग्राम भी रन कर रहे हैं, रिपोर्ट एंड विन। यदि अनअकैडमी के प्लेटफॉर्म में किसी भी एजुकेटर के द्वारा कोई भी मिस्टेक होती है, फैक्चुअल इनकंसिस्टेंसी हो या कोई ऐसा ऐसी बात हो जो उन्हें नहीं कहनी चाहिए थी, तो आप उसको रिपोर्ट करें तो आपको पुरस्कृत भी किया जाएगा। तो दोस्तों रिसेंटली 17 जून को desertification and land degradation of land degradation atlas of India release किया गया है। तो दोस्तों इसका नया वर्जन जस्ट अभी लेटेस्ट वाला वर्जन अभी लॉन्च हुआ है इसी 17 जून को। तो दोस्तों अगर आप देखें तो desertification and land degradation atlas of India ministry of environment forest climate change ने रिलीज किया है 17 जून को ही। क्यों? क्योंकि 17 जून को world day to combat desertification and drought मनाया जाता है। दोस्तों इस Atlas को पब्लिश कौन करती है? तो ये पब्लिश करती है ISRO की Ahmedabad की लैब। क्या नाम है उसका? Space application centre, SAC sac. तो स्पेस एप्लीकेशन सेंटर ISRO की ही Ahmedabad बेस्ड लैब है, उसने ही इसे पब्लिश किया है। तो ये सारे के सारे सवाल प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट हैं। तो भाई किसने पब्लिश किया है, Publisher कौन है? ISRO स्पेस एप्लीकेशन सेंटर। तो दोस्तों इस Atlas के ऊपर अगर हम बात करें तो ये Atlas अगर आप देखें दोस्तों तो ये स्टेट वाइज एरिया बताती है डिग्रेडेड लैंड की 2018-19 में। पिछले एडिशन में आप देखें तो 2011-13 तक था, उसके बाद वापस आया था, थोड़े और डिग्रेडेड लैंड हमें पता चल रहा था। तो वैसे ही अब 2018-19 में स्टेट वाइज कितना डिग्रेडेड लैंड है 2018-19 में हमें पता चल जाएगा। तो आप देख सकते हैं 2003-5 से 2018-19 में क्या चेंज आया है वो भी आपको दिखेगा। तो इस वजह से क्या इंप्रूवमेंट हुई है या फिर Desertification बढ़ी है, तो इन दोनों का आप अनुमान कर पाएंगे दोनों मैप को कंपेयर करके। तो ये स्टेट वाइज भी पता चलता है और वैसे ही नेशनल लेवल पे इंडिया में भी क्या है इस वक्त Desertification स्टेटस क्या है, कहां पे इंडिया में लैंड Desertification सबसे ज्यादा हो रही है, तो 2018-19 के लिए आपको मिल जाएगा। वैसे ही आपको बता दूं 2011-13 का मैप है, लेकिन 2018-19 का भी आपको मिलेगा इस Atlas में। वहीं दोस्तों आप देखें तो ये कंपेयर भी आप कर सकते हैं 2003-5 की तुलना में Desertification कैसे बढ़ी है, आप इन दो मैप को कंपेयर करके देख पाएंगे। तो ये Atlas में आपको मिलेगा।
इसके सिवा दोस्तों ये Atlas प्रिपेयर किया गया है तो कैसे, तो ये भी प्रीलिम्स का सवाल है, याद रखिएगा। Indian remote sensing advanced wild field sensor data के द्वारा। तो आप देख सकते हैं I R S A W I F S data के माध्यम से इस प्रकार का मैप बना है, जिससे हमें पता चला है कहां पे कितनी Desertification है। तो desertification and land degradation atlas की बात करें तो आपको नेशनल लेवल पे भी पता चलता है डिग्रेडेड लैंड्स कितने हैं, 2018-19 में कितने हैं, 2003-5 से कितना चेंज आया है ये भी पता चल रहा है, और स्टेट वाइज भी पता चल रहा है। हो सकता है आप में से बहुत स्टूडेंट जस्ट अभी पढ़ाई स्टार्ट किए हो तो उनको Desertification क्या होता है नहीं मालूम होगा, तो बहुत स्वाभाविक है। तो इसलिए मैंने आपको बता दिया है दोस्तों, Desertification आप अगर देखें तो Desertification का मतलब ये नहीं, Desertification का मतलब ये नहीं कि डेजर्ट का एक्सपेंशन होना, Desertification का मतलब ये नहीं कि डेजर्ट बढ़ रहे हैं। Desertification का मतलब होता है कि जो ड्राई लैंड है, arid land, semi arid land, उनकी बायोलॉजिकल प्रोडक्टिविटी कम हो जाए, यानी उनकी क्षमता, उर्वर क्षमता खेती करने की वो कम हो जाए, जंगल उगने की वो कम हो जाए, तो हम कहेंगे लैंड डिग्रेड हो रहा है और Desertification की तरफ मूव कर रहा है। तो दोस्तों ये बहुत जरूरी है क्योंकि आने वाले दिनों में हो सकता है वर्ल्ड पॉपुलेशन इस वक्त सात बिलियन है, ये नौ बिलियन होने वाली है आने वाले दो दो, दो डिकेड में। तो दोस्तों अगर बीस साल में इतनी बड़ी पॉपुलेशन हो जाएगी तो उन्हें खाना भी खिलाना है दो से तीन डिकेड में, राधा दो हज़ार पचास तक। तो इतनी बड़ी जनसंख्या को अगर खाना खिलाना है तो लैंड फर्टाइल होना बहुत जरूरी है, जमीन में उर्वर क्षमता होना, उर्वर क्षमता उसकी अच्छी होनी बहुत आवश्यक है। तो इसीलिए Desertification को चेक करना बहुत जरूरी है कि इसी वक्त उसको हम रोकें। तो दोस्तों ये Desertification है। तो I hope आप लोग ये डेफिनेशन अपने नोट्स में डाल लिए होंगे, इसकी फोटो खींच लीजिए एंड इसको याद कीजिए। तो इस Atlas में दोस्तों स्टेट वाइज डेटा भी मिलता है, नेशनल लेवल पे भी डेटा मिलता है। दो हज़ार अठारह उन्नीस का भी आखिरी डेटा मिल रहा है, तो लेटेस्ट डेटा क्या है दो हज़ार अठारह उन्नीस का है। आप कंपेयर कर सकते हैं स्टेट वाइज भी, स्टेट वाइज भी, नेशनल भी दो हज़ार तीन पांच की तुलना में। दोस्तों Atlas की सिग्निफिकेंस क्या है, इंपॉर्टेंस क्या है? तो दोस्तों अगर आप इंपॉर्टेंस देखें तो आप आइडेंटिफाई कर पाएंगे इस Atlas के बाद कौन से वो स्टेट्स हैं जहां पे Desertification बहुत ज्यादा बढ़ रही है, कौन से वो जियोग्राफिक लोकेशंस हैं, कैसा टेरेन है जहां पे Desertification बढ़ रही है, और इससे आपके पास बेहतर डेटा आएगा। अगर बेहतर डेटा आएगा तो आप Desertification से लड़ने के लिए बेहतर पोजीशन पे होंगे, बेहतर उससे लड़ सकेंगे और Desertification को कॉम्बैट करके उसे हरा सकेंगे। तो दोस्तों तो एक प्रोपोज्ड नेशनल एक्शन प्लान भी है, national action plan for achieving land restoration, अब तक आया नहीं है, बस प्रोपोज्ड है। तो उसको भी अचीव करने में ये हमारे पास इनपुट का काम करेगा, डेटा इनपुट मिलेगा तो हम बेहतर पॉलिसीज बना पाएंगे Desertification को चेक करने के लिए। तो दोस्तों Desertification पे कोई भी क्वेश्चन आएगा आपको दो चीजें याद रखनी बहुत जरूरी हैं। पहला है एक Desertification का मैप इंडिया के लेवल पे। अब मैं आपको कहूं आप ये मैप बना दीजिए अपने पेपर में, तो ये प्रैक्टिकली इंपॉसिबल है।
ये बस देखने में अच्छा लग रहा है, पेपर पे नहीं उतरेगा हुबहू, तो क्या करें, इसको सिंप्लीफाई करें, सिंप्लीफाई करें इस मैप को और अलग अलग इलाके शेड करके बना दे कहां पे Desertification है। तो एक आउटर बाउंड्री बना के इसको सिंप्लीफाई करें। जितना भी मैप आप पढ़ते हैं कोई भी हूबहू नहीं उतर सकता, मैप सिंप्लीफाई करने की स्किल आपको सीखनी होगी, तो इसको सिंप्लीफाई करें एंड हो सके तो अपने हमारे ग्रुप पे डालें, तो ग्रुप पे सेल्फ इवैल्यूएशन भी करेंगे। मैं भी एक सिंप्लीफाइड मैप उसके बाद आप लोगों के लिए डाल दूंगा। तो दोस्तों दूसरा, आपको Desertification के कोई भी क्वेश्चन में ये मैप डालना है और दूसरा मेंस में आपको ये डेटा याद होने चाहिए। तो ये सारे डेटा सुनिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। Status of desertification in India, तो क्या हिसाब है, कितना Desertification है भारत में? तो अगर हम भारतवर्ष की बात करें तो दोस्तों एक तिहाई जमीन, लगभग 32% ऑफ इंडिया का जमीन ऑलरेडी डिग्रेडेड लैंड है। देश में कितनी जमीन है? लगभग 330 मिलियन हेक्टेयर है, उसमें 105 मिलियन हेक्टेयर ऑलरेडी डिग्रेडेड है। इसमें से आप देखें तो 80% ऑफ कंट्री के डिग्रेडेड लैंड बस 9 स्टेट में है। ये 9 स्टेट तब कह रहे हैं जब जम्मू कश्मीर एक स्टेट हुआ करता था, अब यूनियन टेरिटरी है। तो more than 80% of degraded land बस 9 स्टेट में है। तो ये कौन से 9 स्टेट हैं? राजस्थान, महाराष्ट्र, गुजरात, जम्मू कश्मीर, कर्नाटका, झारखंड, ओडिशा, एमपी एंड तेलंगाना। जम्मू कश्मीर उस टाइम स्टेट था, अब यूटी है, तो उसको इंक्लूड करके बनाया गया है। इसके सिवा दोस्तों आप अगर देखें तो 96 मिलियन हेक्टेयर, इसके अलावा एक तिहाई जमीन लगभग तो ऑलरेडी डिग्रेडेड है, इसके अलावा लगभग 30% जमीन या फिर 96 मिलियन हेक्टेयर जमीन ऑलरेडी फर्दर डिग्रेडेशन को अंडरगो कर रही है, यानी आने वाले दिनों में यह भी Desertification के चपेट में आ सकती है यदि इस वक्त कुछ नहीं किया गया तो। इसके सिवा दोस्तों आप अगर देखें तो यूएनसीसीडी को इंडिया ने अपना डेटा सौंपा था रिसेंटली, तो उसमें 2019 में, तो उसमें इंडिया ने कहा है कि पिछले 10 साल में, पिछले डिकेड में 2010 से लेके अब तक भारत ने एक तिहाई ग्रासलैंड, टोटल जो भारत में ग्रासलैंड है उसके लगभग एक तिहाई 31% ऑफ ग्रासलैंड्स या फिर 5.65 मिलियन हेक्टेयर ऑफ ग्रासलैंड्स हम लूज कर चुके हैं पिछले 10 साल में। तो ये भी आपको याद रखना है ये डेटा। नेक्स्ट दोस्तों आप अगर देखें तो इंडिया की बात करें तो Desertification की लेवल बढ़ रही है 26 स्टेट्स में 2003-5 से लेकर 2011-13 की तुलना में। तो ये थोड़ा पुराना डेटा है, तो ये भी आपको याद रखना है। तो Desertification का स्टेटस इंक्रीज किया है। इसके सिवा दोस्तों नया डेटा भी और आने वाला है Desertification का, रिसेंट जल्दी आएगा तो वो भी आपके साथ मैं शेयर करूंगा।
तो दोस्तों इंडिया ने क्या क्या किया है Desertification के लिए? तो दोस्तों UNCCD, UN convention to combat desertification की फोर्टीन सेशन यानी कॉप 14 कहां हुई थी? इंडिया में हुई थी। तो इंडिया ने ही होस्ट किया है। इसके सिवाय एक ग्लोबल लेवल पे बॉन चैलेंज है। बॉन चैलेंज का क्या उद्देश्य है कि ग्लोबल लेवल पे 2020 तक 150 मिलियन हेक्टेयर और वर्ल्ड्स डिफॉरेस्टेड डिग्रेडेड लैंड को रिस्टोर किया जाए और 2030 तक ये संख्या 350 मिलियन हेक्टेयर हो जाए। ये कितना बड़ा संख्या है 350 मिलियन हेक्टेयर, आप इससे अनुमान लगा लीजिए कि इंडिया की साइज 330 मिलियन हेक्टेयर करीबन है। तो इंडिया से भी बड़ा जमीन जो डिग्रेड हो चुका है उसको रिस्टोर करना है, ये बॉन चैलेंज में दुनिया के सामने ये चैलेंज रखा गया है। इंडिया भी इसको एक्सेप्ट की है और इंडिया ने भी अपना कमिटमेंट किया है कि वो भी 26 million hectare of degraded land by 2030 degradation की चपेट से बचा लेंगे। तो दोस्तों land degradation न्यूट्रलिटी एक टर्म है, उसका उपयोग किया गया है कि land degradation neutrality 26 million hectare के लिए अचीव हो जाएगी। तो land degradation न्यूट्रलिटी क्या हुआ दोस्तों? तो land degradation क्या हो सकता है, या तो लैंड की उर्वर क्षमता बढ़े या घटे, डिग्रेड हो रहा है यानी क्षमता घटती जा रही है, तो क्या किया जाए? न्यूट्रलिटी अचीव करना है, यानी कि लैंड को वापस से न्यूट्रल लेवल पे ले आए। तो land degradation न्यूट्रलिटी हम कहेंगे किसी जमीन के लिए अचीव हो गई यदि उसकी उर्वर क्षमता अब स्टेबल हो चुकी है या फिर नेट पॉजिटिव हुई है, नेट इंप्रूव हुआ है लैंड का क्वालिटी, तो हम कहेंगे भैया land degradation न्यूट्रलिटी अचीव हो गई है। तो दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट डेटा है, ये भी आपको जानना है। इंडिया की जो कमिटमेंट है वो एशिया में वन ऑफ द हाईएस्ट है, वन ऑफ द हाईएस्ट है। तो दोस्तों आपके लिए क्वेश्चन है प्रैक्टिस के लिए, what do you understand by desertification आपको बताया है। लिस्ट डाउन इट्स कॉजेज, ये मैंने आपको नहीं बताया, ये आपके लिए रखा है क्योंकि अगर मैं कॉजेज पे भी जाऊंगा और क्या सोल्यूशन होगा तो ये वीडियो अपने आप में 40 मिनट का एक लेक्चर बन जाएगा ज्योग्राफी का, तो उस पर इस वक्त नहीं जा रहे हैं, तो ये आपके लिए है, मैं मान के चल रहा हूं आप लोगों ने पढ़ा होगा ज्योग्राफी पढ़ते टाइम। तो लिस्ट डाउन इट्स कॉजेज, इसके सिवा evaluate the extent of desertification in India, यानी क्या करें, जो डेटा आपके साथ साझा किया है मैंने अभी, वो डेटा आप यहां पे शो करेंगे, लिखेंगे। Also highlight the steps India should take to achieve land degradation neutrality targets in the coming future. तो क्या इंडिया सोल्यूशन करे, क्या स्टेप्स करे, तो वो भी बताएं। कुछ स्टेप्स बताएं कैसे फार्मिंग के लिए लैंड के स्लोप के अनुसार कैसे बदलना है वो बताएं, कैसे एफॉरेस्टेशन करना है वो बताएं। तो अलग अलग स्टेप्स बताएं, लैंड डिग्रेडेशन न्यूट्रलिटी अचीव करने के लिए क्या क्या कर सकते हैं, किस प्रकार का एग्रीकल्चर प्रमोट करें, पैस्चर लैंड का कैसे मेंटेनेंस करें, ग्रेजिंग फील्ड्स को कैसे प्रमोट करें। तो इन सब के लिए आप कुछ कुछ सोल्यूशन लिखेंगे, सोचेंगे। और भी डायमेंशंस हैं, है ना, वाटर रिचार्ज कैसे करवाना है, ग्राउंड वाटर लेवल पे कैसे ग्राउंड वाटर लेवल बढ़ानी है, तो इन सब पर आप सोचने वाले हैं, कैसे रिवर मैनेजमेंट करना है, वाटरशेड डेवलपमेंट होना है, इन सब की बात करेंगे और उसके साथ कुछ गवर्नमेंट के स्कीम्स बताएंगे एंड फाइनली ग्लोबल लेवल पे क्या क्या किया जा रहा है, यूएनसीसीडी, बॉन चैलेंज, वो सब का भी जिक्र आप इस आंसर में करेंगे। हिंदी में भी दे दिया है मैंने एंड आपको ये आंसर लिखना है। दोस्तों जब भी अनअकैडमी पर आए यूज द कोड KC10, क्योंकि जब आप ये कोड यूज करेंगे, ये मेरा कोड है, तो इससे आपको 10% सिर्फ ऑफ नहीं मिलेगा, आपको मेरी मेंटरशिप एडिशनल मिलती है। तो आप बस KC10 कोड लेने के बाद मुझे संपर्क करें एंड उसके बाद आपकी हैंड होल्डिंग होगी, बेस्ट नोट्स मिलेंगे और जो गाइडेंस है वो आपको सारे subjects of GS, SA and geography optional में मिलेगी। जब भी आए यूज द कोड KC10। इसके सिवा दोस्तों हम 80 टेस्ट भी कॉम्प्लीमेंट्री आपको दे रहे हैं इस वक्त, 50 प्रीलिम्स टेस्ट हैं, 30 मेंस के टेस्ट हैं, तो ये सारे टेस्ट आपको कॉम्प्लीमेंट्री मिलेंगे एंड ये आइडियल टाइम है अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन इसीलिए लेने का। अगर आप जीएस सब्सक्रिप्शन भी लेते हैं प्लस की तो भी आपको ये 30 मेंस टेस्ट मिलेंगे जिनमें इवैल्यूएशन भी होने वाला है, तो आपको आपके आंसर शीट्स इवैल्यूएट भी किए जाएंगे। तो आप निश्चिंत रहिए, एक साल या उससे अधिक का GS, GS optional combo plus iconic कैसा भी सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। इसके सिवा दोस्तों महा सब्सक्रिप्शन ऑफर आप देख सकते हैं, जून तक हम रन कर रहे हैं, तो अगर आप सब्सक्रिप्शन लेंगे तो मेंस 2022-2023 तक आपको मिलेगी और लोन्स भी अवेलेबल है, लोन भी आप बेनिफिट उठा सकते हैं, आपको डायरेक्ट मेंटरशिप भी मिल रही है, one on one personal mentoring हर हफ्ते मिलेगी अगर आप 2 साल या उससे अधिक की आइकनिक सब्सक्रिप्शन लेते हैं। इसके सिवा दोस्तों प्लस सब्सक्रिप्शन की जो कॉस्ट है 2 साल की चौंसठ हजार आठ सौ रुपए, आइकनिक की 2 साल की कॉस्ट है एक लाख चार हजार एक सौ पचहत्तर रुपए, both after using the code KC10। इसके सिवा दोस्तों ऑप्शनल सब्सक्रिप्शन की अगर कॉस्ट देखें तो एक साल की है चौबीस हजार सात सौ पचास रुपए after using the code KC10। 23 जून से नए बैचेस भी स्टार्ट हो रहे हैं, तो ये आइडियल टाइम है सब्सक्रिप्शन लेने का। इसके सिवा दोस्तों फ्री टेस्ट सीरीज भी हम रन कर रहे हैं, KC10 से इसमें एनरोल करें और अनअकैडमी कॉम्बैट जो कि इंडिया का लार्जेस्ट स्कॉलरशिप टेस्ट है इसका हिस्सा जरूर बने। Use the code KC10 to be part of it. Thank you so much for joining. Have a great day.